हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका V4UPSC पे और मैं हूं आपके साथ आपका दोस्त रत्नेश कुमार गिरी और वीकली करंट अफेयर की सीरीज लेकर के आज मैं आया हूं दोस्तों। ये आपका यूपीएससी पैटर्न पे आधारित होगा, लेकिन आपकी दूसरे other examination like BPSC, UPPSC, SSC और रेलवे वगैरह के अदर एग्जामिनेशन में भी आपके लिए ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। ये कुछ इस तरह की कंटेंट है दोस्तों कि इसमें आपको बहुत सारे एमसीक्यू क्रिएट हो सकते हैं, बहुत सारे आपके कंसेप्ट भी क्रिएट हो सकते हैं। तो अगर आपको ये सेशन पसंद आएगा तो लाइक शेयर कमेंट कर सकते हो दोस्तों, और साथ ही साथ चैनल को आप थोड़ा सा सपोर्ट भी दिखाइए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले न्यूज़ से। सबसे पहले न्यूज़ है दोस्तों कि सुप्रीम कोर्ट जो है दो मामलों के बीच में अभी तक फंस चुकी है और वो दोनों टर्म है आपकी नेशनल सिक्योरिटी और जुडिशियल स्क्रूटनी। हम सभी को पता है कि हम लोगों ने यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से, ये भी याद रखिएगा कि संयुक्त राज्य अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से हम लोगों ने एक टर्म उठाया है, एक प्रक्रिया उठाई है जिसको बोलते हैं न्यायिक पुनरीक्षण। कि अगर सेंट्रल लॉ या सेंट्रल गवर्नमेंट कोई भी आपका लॉ बनाती है या कोई भी स्टेप उठाती है या कोई भी वहां पर एफर्ट लगाती है तो जुडिशरी उसको on the ground of basic structure of constitution वो उसको स्क्रूटनाइज कर सकती है, वो उसको एक बार रिव्यू कर सकती है। और अगर वो फ्रीडम ऑफ या फ्रीडम लिबर्टी फंडामेंटल राइट्स इनके अगेंस्ट जाता है तो सुप्रीम कोर्ट उसको जो है डिनाई कर सकती है, उसको आपका अनलॉफुल बता सकती है। लेकिन यहाँ पर एक ऐसा मामला आया दोस्तों कि जहाँ पर सुप्रीम कोर्ट खुद एक बहुत बड़ी पेच में फंस चुकी है। ये मामला है आपका मीडिया वन टीवी नेटवर्क का। मीडिया वन टीवी नेटवर्क देखिए, ये साउथ इंडिया का एक बहुत ही फेमस टीवी चैनल है। खास तौर पे ये आपका केरला से ऑपरेट करता है और ऐसा कथित तौर पे इस पे आरोप लगते हैं कि ये भारत विरोधी समाचारों का बहुत ज़्यादा प्रसारण करता है या समाचारों को कुछ इस ढंग से पेश करता है जिससे देश की संप्रभुता को खतरा है। ये कथित तौर पे है दोस्तों। और इसी के कारण क्या हुआ है कि आपका मीडिया वन जो टीवी नेटवर्क है उसको आपकी ministry of information and broadcasting के द्वारा उसको बंद कर दिया गया है। और इसके पीछे जो आपकी तर्क दी गई है वो आपका सिक्योरिटी रीजन दिया गया है। आज जब मीडिया वन के टीवी नेटवर्क वाले लोगों ने जब केरला हाई कोर्ट के तरफ अप्रोच किया तो केरला हाई कोर्ट ने इसके मामले में यूनियन गवर्नमेंट से रिपोर्ट मांगी। यूनियन गवर्नमेंट ने इस मामले में अपनी रिपोर्ट तो दी, लेकिन जैसा कि कोर्ट के द्वारा एक रीज़न मांगा गया कि आपने किस ग्राउंड पे कौन से रीज़न के द्वारा आपने ये डिसाइड किया कि ये हमारे नेशनल सिक्योरिटी के लिए थ्रेट है, तो आप हमें वो रीज़न बताइए। अभी क्या हो रहा है, अभी हमारी होम मिनिस्ट्री ने सीधा सीधा इस पे बोल दिया है कि देखिए यहाँ पर कि असिस्टेंट सॉलिसिटर जनरल जो है हमारे, उन्होंने ये बोला है सेंट्रल गवर्नमेंट के बिहाफ पे कि law doesn't permit disclosure of national security reason, यानी चूंकि ये जो जिस आधार पे हमने इसको बंद किया है या जिस आधार पे हमने इसको ब्लॉक किया है वो आधार हमारे इंटेलिजेंस से जुड़ी हुई है, तो हम इसको डिस्क्लोज नहीं कर सकते, हम इसको बता नहीं सकते। तो यहाँ पर दो चीज़ों के बीच में चीज़ें बहुत ज़्यादा फंस रही है। एक तरफ है आपका फ्रीडम और लिबर्टी, जहाँ पर कोई भी इंडिविजुअल या कोई भी ग्रुप एक लिबर्टी एंजॉय करेगा स्टेट के विरुद्ध या अदर वे में, लेकिन दूसरी तरफ है आपका नेशनल सिक्योरिटी कि अगर नेशनल सिक्योरिटी एक बहुत ही बड़ा रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है किसी भी चीज़ों पे, और अगर उस आधार पर कुछ चीज़ें की जाती है तो यहाँ पर कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट को भी कुछ मामलों में अपने जो अधिकार हैं, अपने जो पुनरीक्षण है, उसको सीमित करना पड़ता है। तो यहाँ पर यही मामला फंसा है। ऐसे ही कुछ मामले आपको पहले के केसेस में भी देखने को मिलेंगे, जैसे आपका पेगासस केस, ये बहुत ही फेमस रहा है, जिसको <clears throat> इसराइल की एक कंपनी ने बनाया था दोस्तों, और ये किसी भी इंडिविजुअल या किसी भी ग्रुप की जो पर्सनल डेटा है, स्पेशली आपका पीसी और फोन्स, उनके पर्सनल डेटा को ये क्या करता है, कॉपी करता है और उसको अपने डाटा सेंटर तक भेजता है। सेम इस तरह के केस आप अनुराधा भसीन केस में भी देख सकते हो, जहां पर आपको जम्मू और कश्मीर में बहुत लंबे समय तक जब इंटरनेट शटडाउन किया गया तो उसको लेकर के भी <clears throat> जब गवर्नमेंट से इस मामले में जवाब मांगा गया, क्योंकि आपको पता होगा कि right of internet, right of liberty, right of education, right of forgotten आज के टाइम में ये बहुत चर्चा में, खासतौर पे आपको मैं बता दूं दोस्तों तो राइट ऑफ फॉरगेटन, भूलने का अधिकार, राइट ऑफ आपकी प्राइवेसी पहले से ही इसमें है, राइट ऑफ इंटरनेट ये भी आपका उसमें एक इंडिविजुअल राइट्स बन गया है, फंडामेंटल राइट्स। तो इस आधार पर यहाँ पर चैलेंज किया गया था, यहाँ पर भी नेशनल सिक्योरिटी का ही रीजन दिया गया। ऐसे ही कुछ केसेस उससे भी पहले आए थे जिसमें आपका श्रेया सिंघल है, union versus union of India है, वहां पर सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला था कि freedom of speech and expression जो है ये बहुत ही एक सही फंडामेंटल राइट्स है और आप इसको विदाउट एनी रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन नहीं हट, आ, मतलब ब्लॉक कर सकते हो। यहाँ पर भी देखिए तो सुप्रीम कोर्ट को करना क्या चाहिए, सुप्रीम कोर्ट को एटलीस्ट उनकी एक अपनी प्रोसेस है, तो मे भी यहाँ पर आप देखोगे कि सुप्रीम कोर्ट या जो हाई कोर्ट है वो ये बोल दे कि ठीक है आपकी इंटेलिजेंस का मैटर है तो आप इसको इन द क्लोज फाइल, ये चीज़ें सुप्रीम कोर्ट में कभी-कभी यूज होती है कि हम सिर्फ उस तथ्य को सिर्फ और सिर्फ जज महोदय देखते हैं, किसी और को ये डिस्क्लोज नहीं किया जाता। तो यहाँ पर मे बी हाई कोर्ट या supreme court in the close files इसको ये डिमांड कर सकती है कि आप ये क्लोज फाइल में ही बताइए कि भाई क्या-क्या ऐसे आपको इन्फॉर्मेशन मिले हैं जिसके आधार पर आपने इसको बैन किया। तो आपके लिए मीडिया वन टीवी नेटवर्क उतना इंपॉर्टेंट नहीं है दोस्तों, लेकिन आपके लिए जो पूरा कॉन्सेप्ट है कि क्या आपका जो मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी है, क्या वो आ, किसी भी चीज़ को या सॉरी मिनिस्ट्री ऑफ आपकी होम अफेयर्स है, वो आपकी सुप्रीम कोर्ट की जुडिशरी स्क्रूटनी को आपका लिमिटेड कर सकता है on the ground of national security. Next अगर टॉपिक की बात करें हम लोग दोस्तों, तो यहाँ पर एक नया चीज़ आपको देखने को मिलेगा, A N N, artificial neural networks. अभी तक क्या होता है दोस्तों, भारत में अगर आप देखो तो बायोलॉजिकल न्यूरल नेटवर्क है, जहाँ पर क्या होता है कि बहुत सारे एनिमल्स की हरकतों को, उनके स्टेप्स को, उनकी बोलचाल को, उनकी चीज़ों को मॉनिटर किया जाता है और उनके आधार पर ये पता किया जाता है कि जब वो किसी तरह का साउंड निकालते हैं तो वो किस चीज़ के लिए निकालते हैं। और इस आधार पर हम लोग एक पूरा जो है हमारे पास डाटा क्रिएट हो जाता है कि जब कोई जानवर इस तरह से भाषा बोल रहा है तो वो किस चीज़ को किस चीज़ के लिए बोल रहा है, या फिर अगर कोई मंथ वाइज कुछ हरकतें कर रहा है तो वो कौन, उसका फ्यूचर स्टेप्स क्या होगा। तो ये एक बायोलॉजिकल न्यूरल नेटवर्क है जिसमें हम लोग जानवरों के माइंड को, उनके स्टेप्स के, उनके लैंग्वेज को, उनके साउंड को हम लोग स्टोर करके एक पूरा का पूरा डाटा निर्माण करते हैं। सेम उसी तरह से अगर आप देखो तो आज के टाइम में आपका A N N artificial neural network आया है, जिसमें क्या हो रहा है कि आपकी जो इनपुट और आउटपुट है इसको आपका स्टोर किया जाएगा इन इन कंप्यूटर प्रोग्राम, और यहाँ पर क्या होगा फिर इस आधार पर एक बहुत ही अच्छी आपकी डेटा क्रिएट की जाएगी, जिसमें ये देखा जाएगा कि जो आपका बेसिक कंप्यूटर है, जो आपका नॉर्मल आपकी कंप्यूटर है जो नहीं परफॉर्म कर पा रही है ऐसी चीज़ों को, उसको वो डीप लर्निंग में ले जाएंगे। जैसे आप देखो कि ए एन एन का जो यूज़ है वो कहाँ होगा, तो आपका नॉर्मल मशीन लर्निंग में भी होगा, साथ ही साथ आपकी डीप लर्निंग किसी भी चीज़ के बारे में बहुत ही आपकी गहरी जानकारी को भी यहाँ पर ये प्रदान करेगा। सेम ही यहाँ पर देखिए तो एक अलग ढंग का ये मशीन लर्निंग को भी क्रिएट कर सकता है, मशीन जिसमें आपकी एक नई प्रौद्योगिकी आ सकती है और इस तरह से एक बिल्कुल इस क्षेत्र में क्रांति आ सकता है। ओवरऑल इस पूरे मैटर का अगर मैं आपको क्रक्स बताऊं तो इसमें सीधा-सीधा ये बोला जा रहा है दोस्तों कि जैसे हम लोग जानवरों की साउंड्स को या डाटा को स्टोर करके एक पैटर्न बनाते हैं, सेम हम लोग जो है कंप्यूटर डाटा और उनके प्रोसेसिंग को स्टोर करके एक पैटर्न बनाएंगे, ताकि कभी कभार जब आपका प्रोसेसिंग में टाइम लगता है तो ये चीज़ें वहाँ पर जब पहले से मौजूद रहेंगी तो मशीन जो है काफ़ी अच्छी तरीके से आपका वर्क करेगा, उसके पास पहले से ही वो चीज़ें अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाएंगी। तो आप बस इस चीज़ को, इस टर्म को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। फिर इंडिया का एक यहाँ पर देखिए तो इंडियन जो है सेंट्रल एशिया की तरफ फिर से आपका एफर्ट लगा रहा है, और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इंडिया सेंट्रल एशिया समिट जो आपका न्यू दिल्ली में हुआ था, और यहाँ पर ये इसके क्या-क्या मायने हैं तो ये थोड़ा सा समझना पड़ेगा। उससे पहले अगर आप देखें तो सेंट्रल एशिया में कौन-कौन से कंट्री आते हैं दोस्तों, तो सेंट्रल एशिया में आपका मेनली जो Kazakhstan, Turkmenistan, Tajikistan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, mainly यही पांच कंट्री आते हैं। इसके साथ अगर बात करो तो कुछ एरिया आपका अजरबैजान का भी आता है।
लेकिन आमतौर पे हम लोग सेंट्रल एशिया की जब बात करते हैं तो हम लोग इन्हीं पाँच कंट्रीज़ की बात करते हैं। और इनसे भारत का लगाव रखना इतना क्या इंपॉर्टेंट है तो इसके बारे में देखिए। सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पर क्या है, एक पावर डायनेमिक्स है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो सेंट्रल एशिया हमेशा से आपका जो है रसिया और चाइना के प्रभाव में रहा है। और जब से यहाँ पर अमेरिकन प्रेशर आपके अफ़गानिस्तान वाले हिस्से से घटी है तो धीरे धीरे इस पूरे क्षेत्र में अफ़गानिस्तान, तजाकिस्तान, किर्गिस्तान में इन क्षेत्रों में एक वैक्यूम सा क्रिएट हो गया है जिसको भरने के लिए चाइना और रसिया अपनी तरफ़ से पूरा पूरा प्रयास लगा रहे हैं। तो भारत भी इस क्षेत्र में पीछे नहीं रहना चाहता है, इसलिए यहाँ पर देखिए वो सेंट्रल एशिया से काफ़ी ज़्यादा अपनी नज़दीकियाँ बढ़ा रहा है। दूसरा, इसके थ्रू वो भारत जो है वो अफ़गानिस्तान के क्षेत्रों को भी आपका उसमें कंट्रोल या फिर अगर आप कह सकते हो इंगेज होना चाहता है अफ़गानिस्तान के मुद्दे पे भी, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो अभी क्या है, भारत और अफ़गानिस्तान के बीच में आपका कोई भी डायरेक्ट लिंक नहीं है। हम लोग थ्रू the Chabahar Iran के रास्ते अभी आपके अफ़गानिस्तान को हर चीज़ें सप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर ऐसा भी हो सकता है कि हम लोग डायरेक्ट जो है अफ़गानिस्तान को कवर करते हुए हम लोग सेंट्रल एशिया मार्केट को भी यहाँ पर एक्सेस कर सकते हैं। तीसरा यहाँ पर देखिए तो आपकी तजाकिस्तान एक बहुत इंपॉर्टेंट लोकेशन पे है, जहाँ से अगर हम लोग बात करें तो हम लोग पीओके और अफ़गानिस्तान के जो कुछ कुछ हिस्से हैं उनको हम लोग ओवरव्यू कर सकते हैं, उनको हम लोग सर्विलांस कर सकते हैं और ये हमारे जियो पॉलिटिक्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इसलिए भी हमारे सेंट्रल एशिया से नज़दीकियाँ ज़रूरी है। फिर आपका रोल ऑफ रसिया है, क्योंकि जब से मैंने बताया कि जब से यहाँ पर आपका वो गया है अमेरिका, तब से ये पूरे क्षेत्र में पूरा वैक्यूम क्रिएट हुआ है। और दूसरा, इन द पास्ट ये सभी क्षेत्र जो है आपके कजाकिस्तान वगैरह, ये सभी जो है आपकी रशियन इन्फ्लुएंस में थे, तो इस कारण से यहाँ पर भारत जो है इस क्षेत्र के मार्केट और बाकी चीज़ों को यूज़ करना चाहता है। फिर देखिए यहाँ पर जो इकोनॉमी और एनर्जी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि अगर आपको बात करें कजाकिस्तान की तो कजाकिस्तान वर्ल्ड का सबसे बड़ा यूरेनियम प्रोड्यूसर कंट्री है। इसके साथ साथ देखिए तो वहाँ पर गैस और जो कोल है उसके बहुत बड़े भंडार हैं, तो एक एनर्जी पर्पस से भी जो आपकी सेंट्रल एशिया है वो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है। नेक्स्ट अगर टॉपिक की बात करें तो यहाँ पर आपका सतकोसिया टाइगर रिजर्व की बात हो रही है, तो सतकोसिया टाइगर रिजर्व का आपको लोकेशन याद रखना होगा। सतकोसिया टाइगर रिजर्व आपका ये अंगुल डिस्ट्रिक्ट ऑफ उड़ीसा में है। और यहाँ पर क्या हो रहा है कि आपकी जो टाइगर थी, टाइगर की संख्या यहाँ पर पहले थी, लेकिन वो फ्लड के कारण और बाकी हंटिंग के कारण, पोचिंग के कारण ये चीज़ें ख़त्म हो गई थी। तो अभी जो गवर्नमेंट है वो फिर से यहाँ पर एक अटेम्प्ट कर रही है, प्रयास कर रही है ताकि आपको फिर से यहाँ पर जो टाइगर हैबिटेट है उसको बढ़ावा दिया जा सके। इसकी अगर लोकेशन बात करें तो और किस रिवर पे है तो ये महानंदा रिवर पे है, सॉरी महानंदी रिवर पे, महानदी पे है। और ये आपका डिक्लेयर हुआ था 2007 में एज ए टाइगर रिजर्व। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये जो पार्ट है ये सतकोसिया टाइगर रिजर्व, ये आपका Satkosia gorge wildlife sanctuary और एडजेसेंट बांसपाली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से जुड़ता है। इसके साथ साथ अगर बात करें तो सतकोसिया टाइगर रिजर्व भारत का पहला इंटर स्टेट टाइगर रिलोकेशनल प्रोग्राम को भी यहाँ पर परफॉर्म करता है। यानी यहाँ पर अगर आप देखोगे तो उड़ीसा और छत्तीसगढ़ के जो बॉर्डर है उसको वो कनेक्ट करता है। तो यहाँ पर ये जो है दो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बीच में एक रीलोकेशन प्रोग्राम को रन करता है। यानी यहाँ से ईजिली जो है टाइगर एक टाइगर रिजर्व से दूसरे टाइगर रिजर्व या एक टाइगर रिजर्व से दूसरे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में विचरण कर सकते हैं, घूम सकते हैं। यहाँ पर जो टाइगर लाया गया दोस्त, दोस्तों तो ये याद रखिएगा, यहाँ पर जो टाइगर आया ये है आपका कान्हा टाइगर रिजर्व से, तो और दूसरा बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व। तो आपको इन दोनों की लोकेशन भी याद रहनी चाहिए। कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हो कि कान्हा टाइगर रिजर्व और बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व किस क्षेत्र में है। फिर देखिए एक हमारे डिफेंस की न्यूज है कि ब्रह्मोस मिसाइल जो है उसको भारत ने फिलिस्तीन को <clears throat> फिलीपींस को यहाँ पर क्या किया, एक्सपोर्ट किया। तो थोड़ा सा इसके बिल्डअप के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। आपकी जो ब्रह्मोस है वो medium range ramjet supersonic cruise missile है। यहाँ पर थोड़ा सा अगर आप देखो तो पहले जो आपका ब्रह्मोस मिसाइल था वो surface to surface supersonic cruise missile था, लेकिन अभी इसमें बहुत सारा एडवांसमेंट किया गया है। अभी ये आपका शॉर्ट रेंज से मीडियम रेंज पे हो गया, प्लस में इसमें जो इंजन है वो आपका रैमजेट इंजन लगा दिया गया। रैमजेट इंजन में क्या होता है दोस्तों कि वो ऐसे हवा को ऐसे प्रेशर यूज करता है और उसके कारण यहाँ पर जो कंबसन होता है वो बहुत ही अच्छे लेवल पे होता है। तो यहाँ पर देखिए आज के टाइम में क्या है, दुनिया का सबसे फास्टेस्ट सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है और ये शुरुआत में बनाया गया था as a anti ship missiles, लेकिन अभी इसके बहुत सारे वेरिएंट हैं और ये दुनिया का ऐसे मिसाइल्स प्रणाली में से एक है जो <clears throat> हर लेवल से आपकी लैंड, सी, सब सी, एयर हर जगह से इसको लॉन्च किया जा सकता है और इसको ऑपरेट किया जा सकता है। इनफैक्ट आपकी ब्रह्मोस मिसाइल को on road, on track, on movable vehicles से भी आप जो है ऑपरेट और लॉन्च कर सकते हो। तो ये इसकी सबसे बड़ी खासियत है कि इसके बहुत सारे वेरिएंट अवेलेबल हैं और ये बहुत ही एडवांस और बहुत ही फास्टेस्ट, बिल्कुल पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ ये वर्क करता है। तो ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट रहेगा। शुरुआत में चूंकि भारत जो है एमटीसीआर यानी मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रेजिम का हिस्सा नहीं था, <clears throat> तो इस कारण से आपका ब्रह्मोस की जो आपकी रेंज रखी गई थी वो 290 किलोमीटर थी, लेकिन जब से भारत इसका पार्ट बना है तब इसकी रेंज को स्टार्टिंग में 450 किलोमीटर और बाद में भी ऐसा उम्मीद है कि इसको हम लोग 600 किलोमीटर तक बढ़ाने का प्रयास पूरा पूरा करने वाले हैं। तो ये आपके लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रहेगा। प्लस में आपको ये भी याद रखना होगा कि जो BrahMos है ये आपका भारत और रूस का ज्वाइंट वेंचर है, जो दो नदियों के नाम पे है, भारत की ब्रह्म ब्रह्मपुत्रा और रूस की मोस्कवा नदी पे। तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट आपकी बात करें तो हमारे बजट में जो हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री है उसने ये अनाउंस किया है कि हम लोग हम लोग नेक्स्ट जो ईयर है फाइनेंशियल ईयर, वहाँ पे आपको डिजिटल करेंसी लॉन्च करेंगे। भारत में आपको पता है कि अभी तक फिलहाल डिजिटल करेंसी का यूज उतना ज़्यादा हो नहीं रहा। अभी हम लोग डिजिटल करेंसी के नाम पे हम लोग जो यूपीआई है या जो एनबीएफसी है या फिर जो नेशनल पेमेंट आपकी कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया है एनपीसीआई, उसके थ्रू ही हम लोग जो है यूपीआई भीम इस तरह के प्रोसेस को कंटिन्यू कर रहे हैं। लेकिन नेक्स्ट ईयर आपको देखने को मिलेगा कि जो आरबीआई है वो अपनी खुद की एक डिजिटल करेंसी लाएगी। अब यहाँ पर देखिए तो इसको हम लोगों ने फिलहाल बात कर रहे हैं इस पे, तो ये एक आपका सीबीडीसी होगा और जो virtual form of fiat currency होगा। फिएट करेंसी क्या होता है? ऐसी करेंसी होती है जो आपकी सेंट्रल, उस देश की सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा आपकी रिकॉग्नाइज्ड होती है और जो जैसे नोट पे आप देखते हो तो वहां पर लिखा होता है कि मैं धारक को इतने रुपये पे करने का वचन देता हूँ, ऐसा कुछ। तो सेम इस तरह से आपको देखने को मिलेगा कि यानी वो वैलिड करेंसी होगी। यहाँ पर अगर आप देखिए तो सीबीडीसी आपकी जो है फिजिकल कैश में नहीं होगी, ये आपका डिजिटल फॉर्म में होगी। प्लस में अगर आप देखिए तो इसको इशू करेगा आरबीआई। उसके साथ यहाँ पर आपको एक डिजिटल वॉलेट भी देखने को मिलेगा, जैसा आपको फ़ोन पे, पेटीएम और बाकी अदर जो आपकी पेमेंट ऐप है वहाँ पर देखने को मिलती है। यहाँ पर एक चीज़ और आप देखिएगा दोस्तों, तो ये आपकी जो डिजिटल रूपी है ये आपकी जो आपकी डिमांड डिपॉजिट है ये इससे डायरेक्ट रिप्लेस नहीं की जा सकती है। यहाँ पर अगर बात किया जा रहा है तो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज़ होगा और भारत सरकार ने ये सारी चीज़ें क्यों की है दोस्तों, तो इसका जो मेन रीज़न है वो ये है कि जैसे जैसे ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी बढ़ रही है तो वैसे वैसे हमारा जो है डिजिटल फॉर्म ऑफ करेंसी या डिजिटल फॉर्म ऑफ आपके ट्रांजैक्शन काफ़ी अच्छे हो गए हैं। और अगर इनको आप मास्टर कर सकते हो, इनको आप कंट्रोल कर सकते हो फ्रॉम द साइबर हैकिंग, तो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी बहुत ही आपके लिए यूजफुल होगा। थोड़ा सा ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी की भी बात कर लें दोस्तों, तो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी क्या है, जैसे आपकी व्हाट्सअप में अगर आप देखते हो तो व्हाट्सअप ये लिखता है कि एंड टू एंड एनक्रिप्शन, यानी जैसे ही आप व्हाट्सअप में मैसेज भेजते हो वो एक मैसेज से वो डिजिटल बाइनरी फॉर्म में या डिजिटल फॉर्म में वो कन्वर्ट हो जाता है और जैसे ही वो दूसरे आपके डेस्टिनेशन पे पहुँचता है, वो फिर से in the form of digital binary to word में वो चेंज हो जाता है। सेम यहाँ पर ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में होता है कि ये बहुत सारे आपके इंक्रिप्शंस का एक पूरा चेन होता है, इसीलिए इसको बोलते हैं ब्लॉकचेन। तो ये बहुत ही टफ होता है फॉर द साइबर हैकिंग, लेकिन आज के टाइम में ऐसे ही ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी की भी हैकिंग की जा रही है। और यहाँ पर आप देखोगे तो मार्केट में बहुत सारे आपको ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी यूज़र मिल जाएंगे, जिसमें बहुत फेमस है आपका बिटकॉइन जो फेसबुक की आई थी लिब्रा, या फिर अगर आप देखोगे तो सऊदी अरब और यूएई ने एक आपकी डिजिटल करेंसी लॉन्च की है दोस्तों। तो आप उस करेंसी का हमें नाम बताइए जो सऊदी अरब और यूएई ने मिलकर के लॉन्च किया है। अगर इसके पूरे महत्व को समझे तो देखिए, सबसे पहला तो मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पर जो डिजिटल करेंसी की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। जैसे आप देखोगे तो भारत जो है दुनिया में बिटकॉइंस का सबसे वन ऑफ द मतलब बिगेस्ट यूजर्स कंट्री रहा है। और उसके बाद देखिए तो यहाँ पर एक प्राइवेसी भी एक इशू है कि यहाँ पर आपका बहुत ज़्यादा वो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के यूज करने से बहुत ही ज़्यादा ये आपका सेफ एंड सिक्योर हो जाएगा। फिर देखिए जो हम लोग मनी प्रिंट करते हैं तो ऐसा माना जाता है कि आरबीआई को लगभग हर साल मनी प्रिंट करने में लगभग नौ से दस हज़ार करोड़ का यहाँ पर खर्च होता है। तो अगर हम लोग इसको यूज़ करें तो यहाँ पर जो कॉस्ट हो रहा है, जो हमें प्रिंटिंग में, पेपर में या जाली नोट का जो खतरा रहता है, ये भी हम लोग ख़त्म कर सकते हैं। फिर देखिए इसके थ्रू हम लोग जो ट्रांजैक्शन है उसको भी कंट्रोल कर सकते हैं, जो हम लोग ब्लैक मनी है और इस तरह की जो आपकी थ्योरी है इसको भी ख़त्म कर सकते हैं, क्योंकि हर जो ट्रांजैक्शन है वो आपके डिजिटली वहाँ पर वहाँ पर मेंशन होगी, जिसके कारण आरबीआई इन सभी चीज़ों को मॉनिटर कर सकता है और उस हिसाब से जो फिस्कल पॉलिसी है वो उसको वो डिसाइड कर सकता है। फिर देखिए इसके थ्रू और क्या होगा तो आपके फाइनेंशियल इंक्लूजन होंगे, क्योंकि ऐसा देखा जाता है कि मान लो कि एक सिंपल सा एग्जांपल दे रहा हूँ कि बच्चे को गवर्नमेंट के द्वारा फॉर ड्रेस, फॉर बुक या फॉर स्कॉलरशिप किसी एक TARGETED पर्पस के लिए पैसे दिए जा रहे हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता होता है कि वो बच्चा उन चीज़ों को खरीद रहा है या नहीं खरीद रहा। तो इसके थ्रू हम लोग क्या करेंगे, एक तो हर जगह तक इसकी पहुंच होगी, दूसरा हम लोग इसको TARGETED वे में यूज कर सकते हैं कि अगर हमने बच्चे को बुक के लिए पैसा भेजा है तो वो पैसे तभी यूज हो सकते हैं जब वो किसी बुक शॉप पे उसको एज ए क्यू आर या एज ए यूपीआई या अदर जो वेरियस मीडियम है उससे वो पे करे। तो एक ये चीज़ें भी यहाँ पर होंगी। वित्तीय समावेशन के साथ साथ हम लोग जो है लक्षित प्रणाली यहाँ पर यूज कर सकते हैं, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। इसके रास्तों में कुछ रुकावटें भी हैं दोस्तों। जैसे हम लोग बात करते हैं तो भारत जो है बहुत ही ज़्यादा डिजिटल कंट्री नहीं है, बहुत ही ज़्यादा हमारे यहाँ साक्षरता नहीं है, तो लोगों के इसके बारे में जागरूकता की कमी है। दूसरा, हमारे यहाँ थोड़ा सा साइबर हैकिंग हैकिंग का भी खतरा बना रहता है।
तो ये चीज़ों के प्रति भी एक पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की ज़रूरत है। और तीसरा, जो खास तौर पे जो बैंकिंग एम्प्लॉय हैं या जो अदर आपके इस तरह के साइबर एक्सपर्ट हैं, उनको जो है बड़े पैमाने पे यहाँ पर वर्क करने की आवश्यकता है। नेक्स्ट अगर बात करें तो भारत सरकार ने आपकी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में भी P I P L I scheme को यहाँ पर मंजूरी दे दी है। तो पी एल आई स्कीम क्या होता है दोस्तों, तो ये याद रखिएगा, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव बोलते हैं इसको, यानी उत्पादन में किसी तरह की आपको सब्सिडी प्रदान की जाएगी। अब बात करें थोड़ी सी फार्मास्यूटिकल्स की, तो आपको याद होगा कि भारत जो है दुनिया का बहुत बड़ा एक फार्मास्यूटिकल प्रोड्यूसर है। बिफोर द कोविड नाइन्टीन आपको मैं बता दूं तो दुनिया में जितने भी वैक्सीन प्रोडक्शन होते थे, मैं डेवलपमेंट की बात नहीं कर रहा, विकास करने की बात नहीं कर रहा, मैं उनके प्रोडक्शन की बात कर रहा हूँ। तो कोविड नाइन्टीन से पहले दुनिया में जितने भी वैक्सीन प्रोडक्शन होते थे उसका लगभग 80% वैक्सीन प्रोडक्शन इंडिया में होता था दोस्तों। और अभी भी अगर बात करें तो हमारी जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है ये आपकी दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी आपकी इंडस्ट्री मानी जाती है और ये दुनिया की सबसे फोर्टीन्थ सबसे वेल्दी इंडस्ट्री है आपकी वर्ल्ड की। तो भारत सरकार जो है यहाँ पर इसको बढ़ावा देना चाह रही है। साथ ही साथ भारत जो है जेनरिक मेडिसिन का यानी सस्ती दवाइयों का उसी जैसे दवाओं में क्या होता है कि आपका बहुत सारे जो फार्मूला होता है, जब उनका पेटेंट ख़त्म हो जाता है तो उसी पेटेंट को, उसी फार्मूले को गवर्नमेंट यूज करती है और सस्ती दवाइयों का निर्माण करती है, जिनको वो from the government hospital, MCD और वेरियस अदर कंट्रीज़ को, अफ्रीकन कंट्री को वो एज ए एड और एज ए गिफ्ट वो सप्लाई करती है, जिससे दुनिया में बहुत बड़ी हेल्प हो रही है in the field of health. तो ऐसे ही चीज़ों का भारत जो है दुनिया का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है और यहाँ प्रोवाइडर है। तो भारत सरकार ये चाह रहा है कि जैसे हम लोग कोविड के टाइम में हमारे पास एक समस्या उत्पन्न हुई थी कि जो हम लोग दवाओं में या इन चीज़ों में जो यूज़ होता था A A P I, active pharmaceutical ingredients, जो वहाँ दवाओं में कैप्सूल्स में यूज़ होता है, या फिर जो उसको एक और चीज़ होता है जिसको बोलते हैं ड्रग इंटरमीडिएटरीज, तो ये दोनों चीज़ें आपका हम लोग चाइना से इम्पोर्ट करते थे। पहले के टाइम में भारत में ये चीज़ें बनती थी, लेकिन चाइना चूँकि उसकी मार्केट सस्ती होगी तो हम लोग चाइना से ही मंगवाने लगे। तो इसके कारण क्या है, भारत अभी इन चीज़ों को जो है घरेलू लेवल पे बढ़ावा दे रहा है। और इसके लिए देखिए तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि बहुत सारे प्रयास किए जा रहे हैं। जैसे यहाँ पर देखिए पब्लिक सेक्टर को भी इस क्षेत्र में उतारा जा रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर देखिए जो इन्वेस्टर है उनके अंदर कॉन्फिडेंस दिया जा रहा है कि सरकार की तरफ से आपको हर एक संभव मदद की जाएगी। फिर देखिए यहाँ पर सेल्फ रिलायंट बनाने का प्रयास किया जा रहा है और उसके साथ साथ आपकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ जो है उसके लिए जो वेरियस आपकी सुविधाएं हैं, लैंड, एनर्जी, टैक्सेशन, इन सभी चीज़ों को आपका सिंपल किया जा रहा है। फिर आपकी जो स्मॉलर फर्म्स हैं उनको यहाँ पर ज़्यादा बढ़ावा देने की बात की गई है। और इसके साथ साथ हमारे जो इम्पोर्ट है उस पर हम लोगों ने हैवी ड्यूटी लगाया, जिसके द्वारा क्या होगा कि हमारी जो इम्पोर्ट डिपेंडेंसी है वो कम होगी। और इन सब के लिए भारत सरकार जो है आपकी इंडस्ट्रियल पॉलिसी में भी इसका काफ़ी ज़्यादा एक सपोर्ट प्रोवाइड कर रही है। तो आपको पीएलआई और फार्मास्यूटिकल दोनों को थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। फिर एक स्कीम की बात करते हैं दोस्तों, तो ये स्कीम है आपकी नई रोशनी, ये आपकी सेंट्रल सेक्टर स्कीम है दोस्तों। या, याद रखिएगा स्कीम्स आपकी दो तरह की यहाँ पर देखने को मिलेंगे, एक होगी सेंट्रल सेक्टर और एक होगी सेंट्रल स्पॉन्सर। जो सेंट्रल सेक्टर स्कीम होती है दोस्तों, उसमें हंड्रेड परसेंट जो आपका वहाँ पर पैसा है वो सेंट्रल गवर्नमेंट डालती है, और जो सेंट्रल स्पॉन्सर होता है वहाँ पर आपको कुछ पैसे सेंटर के द्वारा मिलेंगे, कुछ पैसे जो है अदर पार्टीज लाइक स्टेट या दूसरे जो है वहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। तो जो नई रोशनी स्कीम है दोस्तों, ये आपकी सेंट्रल सेक्टर यानी हंड्रेड परसेंट यहाँ पर जो खर्च होगा वो सेंट्रल गवर्नमेंट का होगा। ये किस लिए किया जा रहा है, तो ये आपका देखिए वुमेन एम्पावरमेंट और एनहेंसमेंट के लिए किया जाएगा और उनको नॉलेज टूल टेक्नोलॉजी प्रोवाइड किया जाएगा ताकि जो वुमेन लीडरशिप है उनको बढ़ावा दिया जा सके। यहाँ पर देखिए तो ये सिक्स डे नॉन रेसिडेंशियल और five day residential training programme conduct किया जाएगा और ये आपकी किसके बीच होगी, तो ये 18 से पैंसठ साल की जो महिलाएं हैं उसके बीच की जाएगी। तो सीधा सीधा याद रखिएगा, नई रोशनी प्रोग्राम जो है वो आपका टूल टेक्नोलॉजी स्किल्स प्रोवाइड कराएगा, ट्रेनिंग प्रोवाइड कराएगा और इसका एम क्या है, तो वुमेन लीडरशिप को बढ़ावा देना। फिर देखिए एक पॉलिसी की बात करते हैं दोस्तों, तो ऑटो फ्यूल विजन पॉलिसी की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए ministry of petroleum natural gas ने यहाँ पर क्या किया, एक कमेटी बनाई है जिसके द्वारा आपकी जो ऑटो फ्यूल विजन पॉलिसी है 2025, इसका ड्राफ्ट तैयार किया गया है। और इसमें ये बोला गया कि हम लोग 2025 तक जो है लगभग 20% एथेनॉल जो है हम लोग यहाँ पर मिलाएंगे। अभी हम लोग ऑलरेडी 10% मेथनॉल और एथेनॉल का, सॉरी एथेनॉल यहाँ पर हम लोग मिला रहे हैं, जो कि वेरियस सोर्सेज से, जेट्रोफा से, काई से और बाकी एल्गी वगैरह से हम लोग प्राप्त कर रहे हैं। तो अभी यहाँ पर इस चीज़ को बढ़ावा दिया जाएगा। तो थोड़ा सा आप जो फ्यूल विजन पॉलिसी है और जो हमारी क्लीन एनर्जी है उसको ध्यान दीजिएगा, ये आपके एग्जाम पर्पज से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इसके साथ साथ एक स्कीम की बात करें दोस्तों, तो ये है आपका पर्वतमाला स्कीम। पर्वतमाला आपका प्रोग्राम क्या है, तो पर्वतमाला देखिए जो नेशनल रोपवे डेवलपमेंट प्रोग्राम भी इसको बोलते हैं, ये आपका जो हिल स्टेशन है हिमाचल, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर और आपके नॉर्थ ईस्ट के जो सेवन सिस्टर स्टेट्स हैं, वहाँ पर आपके टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए काम किया जाएगा। और यहाँ पर क्या होगा कि आपकी जो इकोलॉजिकल सस्टेनेबल जो आपकी डेवलपमेंट है उसको फोकस किया जाएगा, यानी ऐसे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट को एड और ग्रीन सिग्नल दिया जाएगा जो हमारे पर्यावरण के लिए सूटेबल हो और हमारे पर्यावरण को ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचाते हो। जैसा कि आपने देखा भी होगा पिछले कुछ सालों में तो हमारे हिमालय क्षेत्र में बहुत ज़्यादा आपको आपदाएं देखने को मिल रही है, जैसे आपका फ्लड, ये।
वहाँ पर ग्लेशियर फ्लड भी आया था और साथ ही साथ आपके अदर वेरियस जो है डिजास्टर देखने को मिल रहे हैं, ग्लेशियर मेल्ट हो रहे हैं। तो अभी भारत सरकार ने ये पर्वतमाला लाया, तो इसको याद रखिएगा, ये हमारे जो हिली एरियाज हैं और नॉर्थ ईस्ट हैं इसके लिए होगा। और इसमें जो है इकोलॉजिक इकोलॉजिकल सस्टेनेबल आपकी जो प्रोग्राम है उसको ऑन द पीपीपी मॉडल, ये याद रखिएगा, on the public private partnership mode में इसको क्या होगा, डेवलप किया जाएगा। इससे आपका क्या होगा, वहाँ पर आपकी जॉब डेवलप होगी, आपके टूरिज्म डेवलप होगा, इंफ्रा डेवलप होगा, आपका वहाँ पर जो कंजेशन है आपकी अर्बन एरिया में उसको थोड़ा सा विस्तार दिया जाएगा और जो लोकल एम्प्लॉयमेंट की बात है वो प्रोवाइड कराई जाएगी। तो ये आपका पूरा इसमें इशू था दोस्तों। कुछ क्वेश्चंस हैं, आप इसको भी देख सकते हो। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कि जो आपकी गवर्नर है उसके ऑर्डिनेंस के रिगार्डिंग कुछ कौन-कौन से इसमें जो स्टेटमेंट है वो सही है। पहला स्टेटमेंट है कि जो गवर्नर है वो आपका अगर सेशन में ना हो आपकी विधानसभा और आपकी लेजिस्लेटिव असेंबली, तो क्या उसी पर्पस में या उसी स्थिति में आपको ये जो है ऑर्डिनेंस प्रोवाइड करा सकता है। तो आप ये देखिएगा कि क्या दोनों जब तक दोनों सेशन में ना हो उसके, मान लीजिए जहाँ विधानसभा जहाँ विधानसभा और विधान परिषद दोनों है, तो क्या गवर्नर जो है जब दोनों सेशन में ना हो तभी यहाँ पर ऑर्डिनेंस ला सकता है। दूसरा यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो ऑर्डिनेंस लाने का है क्या वो गवर्नर की जो डिस्क्रिशनरी पावर है, क्या उसकी जो है आपकी खुद की स्वतंत्र शक्ति है। तीसरा अगर यहाँ देखिए तो president instruction of state ordinance are required if a bill contain the same provision, यानी यहाँ बोला जा रहा है कि अगर कोई ऐसा बिल लाती है आपकी उस स्टेट की गवर्नमेंट जो आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट के बिल से मैच कर रही है, तो क्या यहाँ पर प्रेसिडेंट की कंसेंट जरूरी है। तो ये आपके सारे स्टेटमेंट है, आप देख लीजिए कौन सा सही है, कमेंट सेक्शन में इसका आप जवाब दीजिएगा। दूसरा यहाँ पर कौन सा आपका स्टेटमेंट है जो आपकी एजुकेशन से जुड़ी हुई है, यानी कौन कौन से ऐसे राइट हैं जो हमारे एजुकेशन से जुड़ा हुआ है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो आर्टिकल 21, आर्टिकल 27, 45 और 47 यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, तो आप इसमें से बता सकते हो कि कौन सा ऑप्शन सही है कौन से नहीं। कमेंट सेक्शन में जवाब जरूर दीजिएगा दोस्तों। ये इससे क्या होगा कि एक तो आपका कंसेप्ट बूस्ट होगा, साथ ही साथ जो है यहाँ पर आपको एक डिस्कशन एंड हेल्दी डिस्कशन भी आपको देखने को मिल सकती है। फिर देखिए यहाँ पर एक बसाई वेटलैंड के बारे में बात की जा रहा है कि क्या ये गुड़गांव में है। दूसरा यहाँ पर देखिए तो क्या ये हमारा जो आईबीए है, इम्पोर्टेंट बर्ड एरिया, क्या ये उसका हिस्सा है। तो ये दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर दिए गए हैं, आपके ऑप्शन दिए गए हैं one only, two only, both and none. आप यहाँ पर इसके भी जवाब दे सकते हो। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इसमें से कौन सा साइट है जहाँ पर मोस्ट बायोडाइवर्सिटी है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा दोस्तों, मोस्ट बायोडाइवर्सिटी यानी इसमें से कौन सा ऐसा एक है जहाँ पर सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी देखने को मिलती है। हिमालय, वेस्टर्न घाट, अंडमान निकोबार, गंगा बेसिन।
फिर लास्ट क्वेश्चन है का आपका कि डार्ट मिशन जो है वो किससे जुड़ा हुआ है? अर्थ ऑब्जर्वेशन से जुड़ा हुआ है, मास मिशन से जुड़ा हुआ है, कोविड वैक्सीन से जुड़ा हुआ है, या फिर ऐसे एस्ट्रॉयड से जुड़ा हुआ है जो हमारे पृथ्वी के लिए खतरा हो सकते हैं। तो आज के सेशन में फिलहाल इतना ही। उम्मीद है आपको सेशन जरूर पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चैनल को थोड़ा सपोर्ट दिखाइए दोस्तों, क्योंकि इससे एक मोटिवेशन मिलती है कंटेंट अच्छे करने को लेकर के और आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस लाने को लेकर। Thank you so much. जय हिंद।